ये देखिए, ये है वो रोहतास का किला। एक्चुअली इधर कनेक्टिविटी बहुत कम है, एयरटेल का कनेक्टिविटी बहुत ज़्यादा है और जियो कनेक्टिविटी थोड़ा डाउन है, इसलिए मैं लाइव स्ट्रीमिंग नहीं आ पा रहा हूँ, थोड़ा नेटवर्क इशू हो रहा है। ये देखिए एंट्री गेट है। एक्चुअली इसका मैदान इतना बड़ा है, रोहतास एक किला है और इस किले का मैं बता दूँ कि इस किले के बाहर एक बड़ा सा मैदान है जो आप ये देख रहे हैं और इसके चारों तरफ दीवार है। और एक चीज़ और मैं बता रहा हूँ, सामने एंट्री गेट है उधर जहाँ आप देख रहे हैं, और इस गार्डन में बहुत सारे मतलब गाय वगैरह है जो घास चर रहे हैं। अब देखिए इधर एक जो ये देख रहे हैं, ये सारा मुझे लगता है कि कनेक्टेड एक दूसरे से, ये सैनिक वैनिक के लिए होगा उस टाइम पे, ठीक है। और जो सामने आप बिल्डिंग देख रहे हैं, इस बिल्डिंग के पीछे बहुत सारे बिल्डिंग्स है एक दूसरे से जो कनेक्टेड है। और एक उधर जो रास्ता एक जाता है, उस साइड में एक रास्ता जो जाता है, वो वहाँ एक वो एग्जिट गेट है। इधर एंट्री गेट था, इधर एंट्री गेट है जिधर से मैंने एंट्री किया है, इधर भी एक एग्जिट गेट है इस साइड में। और ये एग्जिट गेट है, ये जो जाता है झील झरने की तरफ, और यही एग्जिट गेट जाता है फांसी घर की तरफ। तो चलिए बने रहिए, आपको मैं बता दूं कि इसके लिए जो किला, बेहतरीन किला आप सामने जो देख रहे हो, इस किले का निर्माण लगभग लगभग सतयुग में हुआ था। और ये किला जो है रातों रात बना गया था भगवान विश्वकर्मा जी के द्वारा। एक रात में पूरा किला, और जो मैंने आपको महादेव जी का मंदिर दिखाया, वो पूरा का पूरा महादेव जी का मंदिर, वो सारा का सारा जो है एक रात में बनाया गया है। और ये तब हुआ था जब हमारे राजा हरिश्चंद्र ने सत्य की परीक्षा को पास कर लिया था, जब उनके बेटे रोहितेश्वर को सांप ने काट लिया था, वो डोम का काम कर रहे थे लाश जलाने का काशी के घाट पे। तो जब लास्ट में जब उनकी परीक्षा पूर्ण हो गई और जब उन्होंने सत्यता का मतलब अपना प्रमाण दे दिया कि चाहे कुछ भी हो जाए लेकिन सत्य पे वो डटे रहेंगे, तो भगवान विश्वकर्मा तब विश्वामित्र प्रकट हुए और विश्वामित्र ने भगवान विश्वकर्मा जी को कहा कि जाइए आप जा करके इनके राज्य पाट को वापस कर दीजिए। तो राजा हरिश्चंद्र को यही मिला था, लेकिन राजा हरिश्चंद्र ने इस किले पे राज नहीं किया। उनके बेटे रोहितेश्वर का नाम आपको हर जगह दिखेगा। मैं मंदिर पे भी देख रहा था कि राजा हरिश्चंद्र का जो है वो नहीं, रोहितेश्वर के नाम से बहुत ज़्यादा मंदिर के आगे, किले के आगे रोहितेश्वर का एक किला बोला था। रोहित उनके बेटे का नाम था, रोहितेश्वर नाम था, उन्होंने राज किया। और इसी किले के आसपास बहुत सारे मंदिर वगैरह हैं, बहुत सारा दीवार जो टूटा फूटा दिख रहा था। ये देखिए सामने मैं इधर से आया हूँ, इस वाले एंट्री गेट से, इधर एग्जिट गेट है ऐसे। और ये बैक में देखिए इधर झंडा भी लगा रखा है लोगों ने। और यहाँ पर बहुत सारे मतलब कोई सेमिनार होता है, लोग यहाँ बैठ करके मतलब कोई भी मीटिंग वगैरह ओपन तरीके से करते हैं। देखिए शाम ढलने वाला है और लगभग मैं यहाँ साढ़े तीन बजे तक आ जाता, लेकिन थोड़ा डिले इसलिए हो गया, साढ़े तीन ही बज रहा है अभी, तीन साढ़े तीन चालीस हो रहा है, तीन बजे तक मैं आ जाता, लेकिन थोड़ा मैं आराम करने लगा और फॉग की वजह से क्या हो रहा है कि थोड़ा कोहरे की वजह से जल्दी शाम हो जा रहा है, क्योंकि साढ़े तीन चार बजे, साढ़े तीन अभी चार भी नहीं बजे हैं।
तो ये देखिए, ये किला बहुत पुराना है। अक्सर मैं जो वीडियो बनाता था वो सामने जो दिख रहा है ना, सामने उस वाले बिल्डिंग पर मैंने जा कर के बहुत सारे शॉर्ट वीडियोस बनाए हैं। लेकिन इधर वाले में कभी भी बिल्डिंग तो ये जो है, और सोलहवीं शताब्दी में जब शेर शाह सूरी आया अफगान से तो उसने क्या किया कि इस पर अपने आर्मी को रखने लगा, मिलिटेंट्स को। खुद तो शेर शाह सूरी जो सासाराम में है, वहाँ वो रहता था, वो उसका वहीं सब कुछ था, लेकिन यहाँ पर उसने अपने आर्म्स को रखा। ये देखिए, ये जो है, ये जाता है झील की तरफ़, और ये जो है फांसी घर की तरफ़ भी जाता है। ये छोटे छोटे गुंबज है। आज कोई नहीं है, बिल्कुल वीरान है। चूँकि मैं ऐसे टाइम पर, ऐसे दिन में आया हूँ, ना तो आज संडे है, ना तो आज कोई ऐसा मोमेंट है, ना कोई फेस्टिवल है कि यहाँ पर क्राउड हो या मेला लगे। तो फ़िलहाल मैं अभी आपको देखिए कितना बड़ा ग्राउंड है। तो कभी मैंने इस तरीके से पूरा ग्राउंड का तो वीडियो नहीं बनाया, लेकिन फ़िलहाल मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और देखिए, शायद सब कुछ सही रहा तो वीडियो आप तक पोस्ट भी कर दूँगा। तो चलिए, अब मैं कोशिश करता हूँ अंदर जाने का। और आपको जो भी ये देखिए एंट्री गेट है, चूँकि गवर्नमेंट को इस पर ध्यान देना चाहिए, मैंने पहले भी व्लॉग्स में ये बता रखा है, ये थोड़ा लॉक्ड है। अब मैं अंदर घुसता हूँ और अंदर घुस करके स्ट्रीमिंग करूँगा और कोशिश करता हूँ मुझे कोई दिक्कत ना हो। ये देखिए, ये जो बिल्डिंग्स आप देख रहे हैं, गुंबद देख रहे हैं, पुराने ज़माने का बहुत स्क्रिप्ट स्क्रिप्चर है, कल मोनूमेंट है। और ये देखिए, कुछ इस तरह का है, इस तरीके से है। मुझे लगता है कि यहाँ गेट कीपिंग वगैरह, जो गेट कीपर होते थे वो रहते थे। देखिए, लकड़ी का फाटक अभी भी है, इसके अंदर पता नहीं क्या क्या रखा गया है, मुझे नहीं पता है। कुछ इस तरीका मुझे लगता है ये दरवान वगैरह जो देखिए, आज कोई नहीं है इस किले में, ऐसा लग रहा है जैसे भूत की तरह है। और मैं अकेले, ये देखिए, ये है एग्जिट गेट, एंट्री गेट। ये मुझे लगता है गेट कीपर्स वगैरह के लिए, दरवान वगैरह जिसको बोलते हैं। और कई बार क्या होता है कि ये जो है ना, सामने, मैं सामने वाले इस बिल्डिंग की वीडियोस भी कई बार मैंने बनाए, कई बार मैंने शॉर्ट्स वीडियोस डाले हैं। और ये देखिए, आज कोई नहीं है, पता नहीं क्यों आज कोई नहीं, लेकिन आज कोई नहीं है। तो हो सकता है कि मैं बहुत ज़्यादा लेट हूँ, लोग चले गए हों। और सामने ये बहुत खूबसूरत सा ये जो आपको दिख रहा है मोनूमेंट, ये बिल्डिंग, ये ऐसा लग रहा है यहीं पर जो खिड़की खिड़की से मैं आकर के वहाँ क्या करता था, यहाँ पे इस जगह पे, ये बालकनी में आकर के कई बार मैंने शॉर्ट्स वीडियोज़ या फोटोज़ क्लिक किए। ये राजा महाराजाओं के टाइम में कुछ ऐसा ही होता था, मुझे लगता है ये सामने से जाने का होता था। ऊपर सारा कनेक्टिविटी है, मैं जा कर के आपको दिखा सकता हूँ। इधर साइड से भी सीढ़ी है, इधर देखिए भूतिया पेड़ है। कई बार मैंने अपने शॉर्ट वीडियोस में भी आपको दिखाया, बहुत सारे बिल्डिंग्स, और ये कोई नहीं है। मैं ऐसा लगता है मैं बिल्कुल अकेले व्लॉग शूट कर रहा हूँ। और सच पूछो तो मज़ा भी आ रहा है, लेकिन इस तरीके से व्लॉग शूट नहीं करना चाहिए। ये पूरा का पूरा वीरान है। आप इधर वाले बिल्डिंग को देखो, मैंने बाहर से कहा था ना कि बहुत सारे बिल्डिंग्स कनेक्टेड एक दूसरे से। ये देखो, बहुत सारे बिल्डिंग्स एक दूसरे से कनेक्टेड है कुछ इस तरीके से। और लगभग लगभग अंदर से जाने का रास्ता आप देख रहे होंगे, सारा कनेक्टेड है। ये देखो, ये बैक का पोर्शन है इस किले का, और ये एक जगह नहीं है, इसके ऊपर चढ़ने के बाद पता चलता है कि पता नहीं कितना कनेक्टेड है। वो जो आपको गुफा की तरह दिख रहा है, उस पर जाने के बाद पूरा बिल्डिंग ये कनेक्टेड है। ऊपर बहुत सारे चीज़ जो हैं जो कनेक्टेड है। तो ये एक तरीके से आप देखो तो मतलब बहुत लाजवाब है, बहुत अमेजिंग है। फिर भी मैं आपको चढ़ करके दिखाता हूँ, चूँकि मैं अकेले हूँ और फिर भी कोशिश करता हूँ चीज़ों को अच्छे तरीके से कैप्चर करने का। तो चलिए चलते हैं, आइए। ये हो गया सीढ़ी। मैं बिल्कुल अकेले हूँ और थोड़ा मुझे अजीब भी लग रहा है क्योंकि मैं हूँ अकेले और अकेले ही व्लॉग शूट कर रहा हूँ। इसके लिए हिम्मत चाहिए और हिम्मत तो भाई ज़बरदस्त चाहिए। और एक बात बताऊँ कि मैं खिलाड़ी हूँ, हीरो। डर तो मुझे किसी के बाप से नहीं लगता, चाहे वो भूत।